kelanchal_times, हर खबर पर हमारी नजर।
आरजेडी नेता और bihar के पूर्व डिप्टी सीएम tejashwi yadav 20 फरवरी से 10 दिनों के लिए bihar में janvishwasyatra पर निकले हैं। यात्रा 1 मार्च तक चलेगी। bihar के कुल 38 जिलों में 33 जिलों को कवर करने का लक्ष्य अब पूरा होने के करीब है। अपनी यात्रा में वो अब तक जहां-जहां गए वहां जनता ने जबरदस्त ढंग से उनका स्वागत किया। वो भी जनता को विश्वास में लेने के लिए अपनी उपलब्धियों पर प्रकाश डालते हैं। bihar की कमान सौंपने की जनता से आग्रह करते हैं। आर्थिक समृद्धि के वादे करते हैं। सरकारी नौकरियों की उम्मीद जगाते हैं। उनकी यात्रा में कुछ जगहों पर बड़े भाई तेज प्रताप भी साथ दिखे हैं। पिता लालू यादव ने भी वैशाली में उनकी यात्रा में शिरकत की। पूजा पाठ के बाद मां बाप का आशीर्वाद लेकर तेजस्वी यात्रा पर निकले हैं। अभी तक मुस्लिम यादव समाज के लोग ही आरजेडी की सभाओं में उमड़ते रहे हैं। ये पहला मौका है जब तेजस्वी की सभाओं में हर वर्ग के लोग शामिल हो रहे हैं। तेजस्वी भी जाति या आरजेडी के पारंपरिक एम वाई यानी कि मुस्लिम और यादव समीकरण की बात नहीं करते। वो सर्व समाज को लक्ष्य रखते हैं। इसलिए उन्होंने बाप यानी कि बी ए ए पी का जुमला भी गढ़ लिया है। बी ए ए पी का अर्थ वो लोग को समझाते बताते हैं। वो बताते हैं कि बी का मतलब बहुजन, ए का मतलब अगड़ा और दूसरे ए का मतलब आधी आबादी और पी का मतलब पुअर यानी कि गरीब है। पहले तेजस्वी ने सभी जाति के लोगों को साधने के लिए ए टू जेड का नारा दिया था। तेजस्वी अपने भाषणों में जाति धर्म की बात नहीं करते, वो रोजगार और आर्थिक उन्नति की अब बात करते हैं। उन्होंने अब समझ लिया है कि जातिवाद का आजमाया पुराना नुस्खा अब बेमानी हो गया है। तेजस्वी के निशाने पर घुमा फिरा कर nitishkumar ही होते हैं। नीतीश के सहयोगी होने के कारण bjp प्रसंग वंश उनकी चर्चा में आती है। तेजस्वी बताते हैं कि 2020 में जब हमने 10 लाख सरकारी नौकरियों का वादा किया था तो nitishkumar तंज कसते थे, कहते थे कि पैसा कहां से आएगा। उन्होंने तो यहां तक कह दिया था कि पैसा क्या बाप के पास से लाएंगे। पर जैसे ही नीतीश महागठबंधन के साथ आए, उनकी ही कलम से 5 लाख नौकरियों के रास्ते खुले। ऐसा इसलिए संभव हुआ कि हमने उन पर दबाव बनाकर ये काम कराया। जब हमने इसे अपनी उपलब्धि बतानी शुरू की तो उन्हें खटकने लगा और वे चुपके से bjp के साथ मिल गए। वे सभा में उमड़ी भीड़ से वादा करते हैं कि अभी डिप्टी सीएम बनकर उन्होंने इतनी सरकारी नौकरियां दी तो आप मुझे bihar चलाने का मौका तो दें, हम 10 लाख नौकरियों का भी वादा पूरा कर देंगे। तेजस्वी में बड़ा परिवर्तन ये देखने को मिल रहा है कि वे जात पात की बात ही नहीं करते। शायद इससे ही निजात पाने के लिए उन्होंने बी ए ए पी का जुमला बनाया है। जाति सर्वेक्षण को भी तेजस्वी ने अपनी उपलब्धि बताते हैं। ये भी सच है कि पहली बार इसकी मांग तेजस्वी ने ही की थी, इसीलिए उन्होंने nitishkumar से मुलाकात की थी। तब नीतीश ने उनकी मांग पर सहमति जताते हुए जाति जनगणना कराने के लिए सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल दिल्ली भेजा था। जाति सर्वेक्षण के बहाने ही नीतीश से उनकी नजदीकियां बढ़ी। बाद में नीतीश आरजेडी के साथ आ गए थे।
जाति सर्वेक्षण का फायदा भी वो बताते हैं। आर्थिक रूप से कमजोर और गरीब लोगों की पहचान इसके जरिए होने की चर्चा करते हैं। ये भी बताते हैं कि ऐसे लोगों की आर्थिक समृद्धि के लिए दो दो लाख रुपए देने की सरकार ने घोषणा की थी। वो कहते हैं कि अब तक तो जाति सर्वेक्षण से साइंटिफिक आंकड़े सामने आ गए हैं, उन आंकड़ों के आधार पर नीतियां बनाएंगे। bihar के लोगों के जीवन में समृद्धि लाना उनका उद्देश्य है। तेजस्वी यादव ने पहली बार 2020 का चुनाव अपने बूते पर लड़ा था। तब उनकी सभाओं में न लालू थे और न ही राबड़ी देवी। यहाँ तक कि उनकी तस्वीरें भी पोस्टर बैनर से नदारद थी। वो अतीत की चर्चा भी नहीं करते थे। परिणाम भी सुखद रहा। हालांकि सात विधायकों की कमी के कारण वे सरकार बनाने से चूक गए। हाँ, उन्होंने आरजेडी को विधानसभा में सबसे बड़ी पार्टी बनाकर ये जरूर साबित किया कि उनमें दम है। जिस तरह उनकी यात्रा में जन सैलाब उमड़ रहा है, उससे उनका उत्साह तो जरूर बढ़ा होगा, पर सबसे अधिक खतरा nitishkumar और bjp को दिख रहा होगा। tejashwi के तेज को कम करने के लिए NDA अब कौन सी रणनीति अपनाती है, ये देखने वाली बात होगी। वैसे भी nitishkumar को अब लोग उनके बार बार इधर उधर होते रहने से गंभीरता से नहीं ले रहे हैं। bjp के प्रदेश नेतृत्व पास भी tejshwi की कोई काट नहीं दिखती। हाँ, bjp का केंद्रीय नेतृत्व कोई कमाल कर दे तो अलग बात है। खैर, फिलहाल तो tejshwi सब पर भारी पड़ते दिख रहे हैं। अगर ये टेम्पो बना रहा है तो tejshwi की ताजपोशी के लिए किसी तिकड़म की जरूरत शायद नहीं पड़ेगी। वो अपने बूते ही bihar की सत्ता पर काबिज हो जाएंगे। इस भरोसे का कारण उनकी सभाओं में उमड़ती भीड़, हर तबके के लोगों की उत्साही भीड़ जो वोट में तब्दील हो जाए, वो असंभव नहीं है।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।